हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास सेवेंथ की भूगोल की बुक से chapter नंबर थ्री, humari badalti prithvi। पिछले क्लास में हमने chapter वन और chapter टू कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। इस chapter में हम लोग पढ़ेंगे किस तरह से हमारी पृथ्वी बदलती है और हमारी पृथ्वी के बदलने का कारण क्या होता है। यहाँ लिखा है, स्थलमंडल अनेक प्लेटों में विभाजित है। जिस पर हम चलते हैं, जिस पर हम रहते हैं, वो कौन सा मंडल है? वो स्थलमंडल है। एक जलमंडल होता है, एक वायुमंडल होता है और एक स्थलमंडल होता है। तो हम किस पर रहते हैं? हम स्थलमंडल के ऊपर रहते हैं। तो जो हमारा स्थलमंडल है वो कई प्लेटों में बटा हुआ है, जिन्हें स्थलमंडलीय प्लेट कहते हैं। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि ये प्लेट हमेशा धीमी गति से चारों तरफ घूमती रहती है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि जिस प्लेट के बारे में यहाँ लिखा है, जिसे स्थलमंडलीय प्लेट कहते हैं, वो हमेशा बहुत ही धीमी गति से, बहुत ही स्लो मूवमेंट से चारों तरफ घूमती रहती है। प्रत्येक वर्ष केवल कुछ मिलीमीटर के लगभग। अगर हम साल की बात करें कि साल में ये कितना घूमती है, तो साल में ये सिर्फ कुछ मिलीमीटर के लगभग घूमती है। पृथ्वी के अंदर पिघले हुए मैग्मा में होने वाली गति के कारण ऐसा होता है। तो जो हमारी पृथ्वी है, हमारी पृथ्वी के अंदर मैग्मा है और हमने chapter टू में पढ़ा था कि जो हमारी पृथ्वी है, उस पृथ्वी को अगर हम विभाजित करें तो जो सेंटर में होता है उसे हम क्रोड कहते हैं। तो क्रोड में ही क्या है? मैग्मा है। और जब पृथ्वी के अंदर यही पिघला हुआ मैग्मा गति करता है तो उसकी वजह से स्थलमंडलीय प्लेटों में गति होती है। पृथ्वी के अंदर पिघला हुआ मैग्मा एक वृत्तीय रूप में घूमता रहता है, जैसे कि क्रियाकलाप में दिखाया गया है। अब पृथ्वी के अंदर जो पिघला हुआ मैग्मा होता है वो गोल गोल घूमता है, यानी वृत्तीय रूप में घूमता रहता है। प्लेट की इस गति के कारण पृथ्वी की सतह पर परिवर्तन होता है और जब पृथ्वी के अंदर का पिघला हुआ मैग्मा गोल गोल घूमता है, यानी कि वृत्तीय रूप में घूमता है, तो इस, इस तरह से स्थलमंडलीय जो प्लेट होती हैं वो भी घूमती हैं। और प्लेटों के घूमने के कारण, प्लेटों की गति के कारण पृथ्वी की सतह पर भी परिवर्तन होता है, यानी कि जिस अर्थ के सरफेस पर हम रहते हैं उस पर भी परिवर्तन होता है। पृथ्वी की गति को उन बलों के आधार पर विभाजित किया गया है जिनके कारण ये गतियां उत्पन्न होती हैं। और पृथ्वी की अपनी एक गति है और पृथ्वी की गति को उन बलों के आधार पर, बल मीन्स ताकत, उन बलों के आधार पर, उन ताकतों के आधार पर विभाजित किया गया है यानी बांटा गया है, जिनके कारण ये गतियाँ उत्पन्न होती हैं। जो बल पृथ्वी के आंतरिक भाग में घटित होते हैं उन्हें अंतर्जनित बल यानी एंडोजेनिक फोर्स कहते हैं एवं जो बल पृथ्वी की सतह पर उत्पन्न होते हैं उन्हें बहिर्जनिक बल यानी एक्सोजेनिक फोर्स कहते हैं। तो यहाँ क्या लिखा है? यहाँ लिखा है कि अगर पृथ्वी के अंदरूनी भाग में अगर कोई फोर्स लगता है, कोई अगर बल लगता है तो उसे कहते हैं अंतर्जनित बल, जिसे इंग्लिश में कहते हैं एंडोजेनिक फोर्स। और जो बल, जो फोर्स पृथ्वी की सतह पर यानी कि अर्थ के सरफेस पर उत्पन्न होते हैं, अर्थ के सरफेस पर जो बल लगते हैं उन्हें बहिर्जनिक बल कहते हैं, जिन्हें इंग्लिश में एक्सोजेनिक फोर्स कहते हैं। अंतर्जनित बल कभी आकस्मिक गति उत्पन्न करते हैं तो कभी धीमी गति, यानी कि जो पृथ्वी के अंदर जो बल लगता है, जो फोर्स लगती है, उसे अंतर्जनित बल कहते हैं। और ये अंतर्जनित बल कभी-कभी अचानक से गति उत्पन्न करती है तो कभी धीमी गति उत्पन्न करती है। भूकंप एवं ज्वालामुखी जैसी आकस्मिक गति के कारण पृथ्वी की सतह पर अत्यधिक हानि होती है। और जब पृथ्वी के अंदर अंतर्जनित बल लगता है तो इसकी वजह से भूकंप आती है, इसकी वजह से ज्वालामुखी फटती है। और ये जो भूकंप है, ज्वालामुखी है, वो आकस्मिक गति के कारण ही होती है और इसकी वजह से पृथ्वी की सतह पर यानी कि अर्थ के सरफेस पर ज़्यादा नुकसान होता है। अब हम लोग पढ़ेंगे पृथ्वी की गतियाँ। पृथ्वी की दो तरह की गतियाँ हैं, एक है अंतर्जनित बल और दूसरा है बहिर्जनित बल। यानी कि पृथ्वी के अंदर जो बल लगती है, जो फोर्स लगता है, उसको अंतर्जनित बल कहते हैं। और पृथ्वी के सतह पर, अर्थ के सरफेस पर जो बल लगता है, जो फोर्स लगता है, उसे बहिर्जनित बल कहते हैं। अंतर्जनित बल भी दो तरह के होते हैं, पहला है आकस्मिक बल और दूसरा है पटल विरूपण बल। आकस्मिक बल किसे कहते हैं? जो बल, जो फोर्स अचानक से लगती हो उसे आकस्मिक बल कहते हैं और इसकी वजह से भूकंप होते हैं, ज्वालामुखी फटती है और भूस्खलन होते हैं, यानी कि जो ज़मीन है वो धंस जाती है। दूसरा है पटल विरूपण बल। और पटल विरूपण किस तरह का बल है, किस तरह का फोर्स है? ये ऐसा फोर्स होता है जो धीमी गति से होता है और इसकी वजह से पर्वत निर्माणकारी बल यानी कि पर्वत का भी निर्माण होता है। और पर्वत निर्माणकारी बल है ये, यानी कि जो पटल विरूपण बल है वो धीमी गति से ये बल लगती है, ये फोर्स लगती है और इसकी वजह से जो पर्वत है उसका भी निर्माण होता है। दूसरा है पृथ्वी की गतियां में बहिर्जनित बल। बहिर्जनित बल अपरदन और निक्षेपण में हम देखते हैं। अपरदन क्या होता है कि जब कोई जल है, पानी है, इसकी वजह से जब किसी भी सब्सटेंसेस का, किसी भी तत्व का एक जगह से दूसरी जगह वो स्थानांतरण होता है, एक जगह से दूसरी जगह हट जाता है और जमा हो जाता है, उसे अपरदन कहते हैं। और निक्षेपण किसे कहते हैं? किसी भी चीज़ का जमा होना निक्षेपण कहलाता है। और इसकी वजह से नदी बहती है और बहता हुआ जल इसका इसमें हम देखते हैं। और पवन भी बहिर्जनित बल का एक प्रकार है। जब पवन जो होती है वो जिस दिशा में चलती है वो बहिर्जनित बल की वजह से ही चलती है। और तीसरा है समुद्री तरंग और चौथा है हिमनद, यानी कि जो बर्फ़ की नदी है। तो ये जो चारों हमने पढ़े हैं यहाँ पर टॉपिक, वो किसकी वजह से होते हैं? ये अपरदन और निक्षेपण है और ये अपरदन और निक्षेपण के प्रकार हैं। और ये किस तरह का बल है? ये बहिर्जनित बल है। ज्वालामुखी भूपर्पटी पर खुला एक ऐसा छिद्र होता है जिसे पिघले हुए पदार्थ अचानक निकलते हैं। अब ज्वालामुखी के बारे में लिखा है कि ज्वालामुखी भूपर्पटी पर, यानी कि जो हमारा अर्थ सरफेस है, हमारे अर्थ का ऊपरी जो भाग है उसे पर्पटी कहते हैं। तो जो ज्वालामुखी है वो हमारी पृथ्वी के ऊपर के भाग पर एक खुला एक ऐसा छिद्र होता है जिससे पिघले हुए जो पदार्थ होते हैं वो ज़मीन के अंदर से अचानक निकलते हैं। यहाँ पर हम देख लेते हैं कि एंडोजेनिक और एक्सोजेनिक का मतलब क्या है। शब्द उत्पत्ति, एंडो मीन्स अंता और जेनिक मीन्स उत्पत्ति, इससे बना है एंडोजेनिक। एक्सो मीन्स बाह्य और जेनिक मीन्स उत्पत्ति, इससे बना है एक्सोजेनिक। इसी प्रकार स्थलमंडलीय प्लेटों के गति करने पर पृथ्वी की सतह पर कंपन होता है और इसी तरह से जब स्थलमंडलीय प्लेट गति करते हैं तो इनकी गति की वजह से पृथ्वी की सतह पर, अर्थ के सरफेस पर कंपन होता है, यानी कि वाइब्रेशन होता है। ये कंपन पृथ्वी के चारों ओर गति कर सकता है और जो ये वाइब्रेशन होता है वो पृथ्वी के चारों ओर गति कर सकता है।
इस कंपन को भूकंप कहते हैं और इस तरह के वाइब्रेशन को क्या कहते हैं? भूकंप कहते हैं। भूपर्पटी के नीचे वो स्थान जहाँ कंपन आरंभ होता है उद्गम केंद्र कहलाता है। यानी कि हमारे अर्थ के सरफेस के नीचे वो जगह जहाँ पर वाइब्रेशन शुरू होती है उसे उद्गम केंद्र कहते हैं, वो उद्गम केंद्र कहलाता है। उद्गम केंद्र के भू सतह पर उसके निकटतम स्थान को अधिकेंद्र कहते हैं। यानी कि उद्गम केंद्र के भू सतह पर, यानी कि ये पृथ्वी है, पृथ्वी के जिस जगह पर, पृथ्वी के अंदर जिस जगह पर वाइब्रेशन शुरू होती है उस जगह से पृथ्वी के ऊपर की सरफेस के जगह को अधिकेंद्र कहते हैं। अधिकेंद्र से कंपन बाहर की ओर तरंगों के रूप में गमन करती है और अधिकेंद्र से जो वाइब्रेशन है वो बाहर की ओर तरंगों के रूप में गमन करती है। अधिकेंद्र के निकटतम भाग में सर्वाधिक हानि होती है और जो अधिकेंद्र के जो निकटतम भाग है वहाँ पर सबसे ज़्यादा नुकसान होता है एवं अधिकेंद्र से दूरी बढ़ने के साथ भूकंप की तीव्रता धीरे-धीरे कम होती जाती है और अधिकेंद्र से जब दूरी बढ़ती है इसके साथ भूकंप की तीव्रता धीरे-धीरे कम होती जाती है। यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जो वाइब्रेशन की जगह है जहाँ से वाइब्रेशन होती है और ठीक इसके ऊपर इस जगह पृथ्वी के सतह को कहेंगे अधिकेंद्र और ये जो अधिकेंद्र होता है यहाँ पर नुकसान ज़्यादा होता है और जैसे जैसे ये दूरी बनती है वहाँ पर नुकसान कम होती है। यद्यपि भूकंप की भविष्यवाणी संभव नहीं, लेकिन यदि हम पहले से तैयार हों तो इसके प्रभाव को निश्चित रूप से कम किया जा सकता है। हालांकि भूकंप की जो भविष्यवाणी है वो संभव नहीं है कि कब भूकंप आएगी, लेकिन अगर हम पहले से ही तैयार हो जाएं तो इसके इफ़ेक्ट को निश्चित रूप से कम कर सकते हैं। स्थानीय लोग कुछ सामान्य तरीकों से भूकंप की संभावना का अनुमान लगाते हैं, जैसे जानवरों के व्यवहार का अध्ययन, तालाब में मछलियों की उत्तेजना, सांपों का धरातल पर आना। जो स्थानीय लोग होते हैं उनके पास कुछ ऐसे सामान्य तरीके होते हैं जिससे वो पता लगाते हैं कि भूकंप आने की संभावना का अनुमान वो लगाते हैं। जैसे कि जानवरों का व्यवहार का वो अध्ययन करते हैं, तालाब में मछलियों की उत्तेजना देखने पर, और जब सांप ज़मीन के अंदर से अर्थ के सरफेस पर आ जाते हैं तब जो स्थानीय लोग होते हैं इन तरीकों से ही वो भूकंप की संभावना का अनुमान लगाते हैं।
भूकंप का मापन एक यंत्र से किया जाता है जिसे भूकंप लेखी कहते हैं। भूकंप का माप एक यंत्र से किया जाता है जिसे भूकंप लेखी कहते हैं। भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पर मापी जाती है, यानी कि भूकंप की किस भूकंप की कितनी तीव्रता है ये रिक्टर स्केल पर मापी जाती है। जिस भूकंप की तीव्रता 2.0 अथवा उससे कम होती है उसका प्रभाव नहीं के बराबर होता है, यानी कि जिस भूकंप की तीव्रता 2.0 से आ, कम होती है उसका प्रभाव नहीं के बराबर होता है, यानी कि उसका इफेक्ट नहीं होता। जिस भूकंप की तीव्रता 5.0 होती है वो वस्तुओं के गिरने से क्षति पहुंचा सकता है, यानी कि जिस भूकंप की तीव्रता 5.0 होती है वो वस्तुओं के गिरने से नुकसान पहुंचा सकता है। जिस भूकंप की तीव्रता 6.0 अथवा उससे अधिक होती है वो बहुत शक्तिशाली और जिसकी तीव्रता 7.0 अथवा अधिक होती है वो सर्वाधिक शक्तिशाली समझा जाता है। जिस भूकंप की तीव्रता 6.0 हो या उससे ज़्यादा हो वो बहुत ज़्यादा ताकतवर और जिसकी तीव्रता 7.0 या उससे ज़्यादा होती है वो सबसे ज़्यादा ताकतवर समझा जाता है। मुख्य स्थलाकृतियाँ। अपक्षय एवं अपरदन नामक दो प्रक्रमों द्वारा दृश्य भूमि लगातार विकसित होती रहती है। हम अपने अर्थ के सरफेस पर बहुत सारे ऐसे दृश्य देखते हैं, जैसे कि कहीं समतल मैदान होती है, कहीं पर मिट्टी के टीले होते हैं, कहीं दूर तक रेगिस्तान होती है और रेगिस्तानों में भी हमें बालू के टीले नज़र आते हैं, कहीं हमें जलप्रपात नज़र आती है, कहीं चट्टान नज़र आती है। तो जो भी हमारे अर्थ के सरफेस पर जो दृश्य होती है, भूमि के सरफेस पर जो दृश्य होती है, ये जो दृश्य भूमि होती है उसमें लगातार कमी आती रहती है। पृथ्वी की सतह पर शैलों के टूटने से अपक्षय की क्रिया होती है। जब अर्थ के सरफेस पर जो चट्टानें होती हैं वो जब टूटते हैं तो इससे अपक्षय की क्रिया होती है। भूदृश्य पर जल, पवन एवं हिम जैसे विभिन्न घटकों के द्वारा होने वाले क्षय को अपरदन कहते हैं। हमारे अर्थ के सरफेस पर कहीं मैदान है, कहीं टीले हैं, कहीं पहाड़ है, कहीं पर्वत है, कहीं जंगल है। ये जितने भी सारे भूदृश्य हैं वो पानी के जरिए, हवा के जरिए और हिम यानी कि बर्फ़ के जैसे बर्फ़ के जरिए ये जो अलग-अलग घटक होते हैं इनके जरिए इनका क्षय होता है और जब इनका क्षय होता है इसे अपरदन कहते हैं। यानी कि जब किसी चीज़ में कमी आती है, जैसे कि कहीं अगर मिट्टी है, मिट्टी पानी की वजह से कट कर दूसरी जगह स्थानांतरण हो जाती है, उसे अपरदन कहते हैं। वायु, जल आदि अपरदित पदार्थ को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाते हैं और फलस्वरूप एक स्थान पर निक्षेपित करते हैं।
हवा है, पानी है, ये अपरदित पदार्थ को यानी कि ऐसा पदार्थ जिस जिनका स्थानांतरण होता है, ऐसे पदार्थ को हवा और पानी एक जगह से दूसरी जगह ले जाकर जमा कर देते हैं और इसे ही निक्षेपण कहते हैं। अपरदन एवं निक्षेपण के ये प्रक्रम पृथ्वी के धरातल पर विभिन्न स्थलाकृतियों का निर्माण करते हैं। और जब किसी भी पदार्थ का अपरदन होता है यानी कि वो एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरण होता है या फिर किसी पदार्थ का एक जगह जमाव होता है, ये जो प्रक्रम कहलाता है वो पृथ्वी के धरातल पर यानी कि हम पृथ्वी पर रहते हैं, पृथ्वी के सरफेस पर अलग-अलग तरह के स्थलाकृतियों का निर्माण करते हैं। अगर कहीं समतल मैदान है तो वहाँ पर मिट्टी के टीले बन जाते हैं, अगर कहीं समतल मैदान है तो वहाँ की मिट्टी हटकर वहाँ गड्ढे बन जाते हैं। इस तरह से अलग-अलग स्थलाकृतियों का निर्माण करते हैं। यहाँ एक हिंट दिया गया है, इसे भी हम पढ़ लेते हैं। विषय में हजारों छोटे-छोटे जलप्रपात हैं। जलप्रपात मीन्स झरने हैं। सबसे ऊंचा जलप्रपात यानी झरना दक्षिण अमेरिका के वेनेजुएला का एंजल जलप्रपात है, यानी कि वेनेजुएला का एंजल जलप्रपात, एंजल झरना दुनिया का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। अन्य जलप्रपात उत्तरी अमेरिका में कनाडा तथा संयुक्त राज्य अमेरिका की सीमा पर यानी बॉर्डर पर स्थित नियाग्रा जलप्रपात है। दूसरा जलप्रपात उत्तरी अमेरिका में कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका की बॉर्डर पर स्थित है, उस जलप्रपात का नाम नियाग्रा जलप्रपात है। और अफ्रीका में जाम्बिया और जिम्बाब्वे की सीमा पर यानी बॉर्डर पर जो स्थित जलप्रपात है उसे विक्टोरिया जलप्रपात कहते हैं। नेक्स्ट है नदी के कार्य यानी नदी के क्या काम होते हैं। नदी के जल से दृश्य भूमि का अपरदन होता है, यानी कि नदी के पानी से हमारी भूमि के ऊपर का अपरदन होता है। जब नदी किसी खड़े ढाल वाले स्थान से अत्यधिक कठोर शैल या खड़े ढाल वाली घाटी में गिरती है तो ये जलप्रपात बनाती है। जब नदी किसी खड़े ढाल वाले ऊंचाई वाले स्थान से नीचे की ओर गिरती है, अत्यधिक कठोर शैल के ऊपर गिरती है, तो ये जलप्रपात बनाती है, यानी कि ये झरना बनाती है। जब नदी मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है तो वो मोड़दार मार्ग पर बहने लगती है। अब ऊंचाई से गिरने के बाद यानी जब ये झरना बनाती है, झरने का पानी जब नीचे की ओर गिरता है तब वो नदी मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है, मैदानी इलाकों में प्रवेश करती है। जब वो मैदानी इलाकों में प्रवेश करती है तो वो मोड़दार मार्ग पर बहने लगती है, यानी कि इस तरह से वो बहने लगती है। नदी के इन्हीं बड़े मोड़ों को विसर्प कहते हैं। इन्हें क्या कहते हैं? इन्हें विसर्प कहते हैं। इसके बाद विसर्पों के किनारों पर लगातार अपरदन एवं निक्षेपण शुरू हो जाता है और इसके बाद जो विसर्प होते हैं इन्हें विसर्प कहते हैं। इनमें लगातार या तो अपरदन होता है या तो इनमें किसी दूसरे पदार्थ का जमाव होता है, यानी निक्षेपण होता है, तो इसकी वजह से अपरदन और निक्षेपण शुरू हो जाता है। विसर्प लूप के सिरे निकट आते जाते हैं, यानी कि जो विसर्प लूप के जो सिरे हैं वो एक दूसरे से नज़दीक आते जाते हैं। समय के साथ विसर्प लूप नदी से कट जाते हैं और वक्त के साथ जो विसर्प लूप होते हैं वो नदी से कट जाते हैं, अलग हो जाते हैं और एक अलग झील बनाते हैं जिसे चाप झील भी कहते हैं। कभी-कभी नदी अपने तटों से बाहर बहने लगती है, यानी कि कभी-कभी जो नदी के तट होते हैं, जो किनारे होते हैं, नदी अपने किनारों से भी बाहर बहने लगती है। फलस्वरूप निकटवर्ती क्षेत्रों में बाढ़ आ जाती है और जब नदी अपने किनारों से बाहर बहने लगती है तो नज़दीक के जो क्षेत्र होते हैं उनमें बाढ़ आ जाती है। बाढ़ के कारण नदी के तटों के निकटवर्ती क्षेत्रों में महीन मिट्टी एवं अन्य पदार्थों का निक्षेपण करती है। यानी कि जब नदी में बाढ़ आ जाती है और नदी अपने किनारे से हटकर निकटवर्ती क्षेत्रों में, नज़दीकी क्षेत्रों में जब बहने लगती है, बाढ़ आ जाती है, तो बाढ़ की वजह से जो नदी के किनारे होते हैं वहाँ पर नज़दीकी क्षेत्रों में महीन मिट्टी या दूसरे पदार्थों का निक्षेपण करती है, यानी नदी अपने निकटवर्ती क्षेत्रों में महीन मिट्टी और दूसरे पदार्थों को जमा करती है। ऐसी मिट्टी एवं पदार्थों को अवसाद कहते हैं। और नदी जिन महीन मिट्टी और दूसरे पदार्थों का निक्षेपण करती है, यानी उनका जमाव करती है, ऐसी ही मिट्टी और पदार्थों को अवसाद कहते हैं। इससे समतल उपजाऊ बाढ़कृत मैदान का निर्माण होता है और इस वजह से जब नदी निक्षेपण करती है महीन मिट्टी और दूसरे पदार्थों का जब नदी निक्षेपण करती है यानी जमाव करती है तो वो समतल उपजाऊ बाढ़ का, बाढ़कृत मैदान का निर्माण करते हैं जिसमें फसल अच्छी तरह से उपजाई जाती है। नदी के उत्थित तटों को तटबंध कहते हैं, यानी नदी के जो उठे हुए किनारे होते हैं उन्हें तटबंध कहते हैं। समुद्र तक पहुंचते पहुंचते नदी का प्रवाह धीमा हो जाता है तथा नदी अनेक धाराओं में विभाजित हो जाती है। यानी कि जब नदी समुद्र तक पहुंचती है तो उनकी जो रफ्तार होती है वो बहुत धीमी हो जाती है और नदी जो है वो कई नदियों में विभाजित हो जाती है और मेन नदी से जो बाकी नदियाँ निकलती हैं उन्हें वितरिका कहा जाता है। यहाँ नदी इतनी धीमी हो जाती है कि ये अपने साथ लाए मलबे का निक्षेपण करने लगती है और समुद्र तक पहुँचते पहुँचते नदी इतनी ज़्यादा धीमी हो जाती है कि वो अपने साथ जो भी मलबा लाती है, जो भी अवसाद लाती है, मिट्टी हो या फिर दूसरे कई अन्य पदार्थ हो, वो उन मलबों का निक्षेपण करने लगती है, यानी कि उनका जमाव करने लगती है। प्रत्येक वितरिका अपने मुहाने का निर्माण करती है और जो भी वितरिका है, वितरिका मीन्स जो भी मेन नदी नदी से निकली हुई जो नदियाँ होती हैं, वो सभी नदियाँ अपने मुहाने का निर्माण करती हैं। सभी मुहानों के अवसादों के संग्रह से डेल्टा का निर्माण होता है और जो भी नदियाँ अपने मुहाने का निर्माण करती हैं तो मुहानों में अवसाद जमा हो जाता है और अवसादों के जमा होने से डेल्टा का निर्माण होता है। नेक्स्ट है समुद्री तरंग के कार्य। समुद्र में तरंग उठते हैं और समुद्र में जो तरंग होते हैं उनके क्या काम होते हैं। समुद्री तरंग के अपरदन एवं निक्षेपण तटीय स्थलाकृतियाँ बनाती हैं। समुद्र में जब तरंग उठते हैं तो उनसे या तो अपरदन होता है या तो निक्षेपण होता है और अपरदन और निक्षेपण से जो तटीय स्थलाकृतियाँ, जो समुद्र तरंग होते हैं वो तटीय स्थलाकृतियाँ बनाते हैं। समुद्री तरंगें लगातार शैलों से टकराती रहती हैं, यानी कि जो समुद्र की तरंगें होती हैं, जो समुद्र की धाराएँ होती हैं, वो लगातार चट्टानों से टकराती रहती हैं, जिससे दरार विकसित होती है। और जब समुद्र की धाराएँ, समुद्र की तरंगें लगातार चट्टानों से टकराती हैं तो चट्टानों में दरार बन जाती है। समय के साथ ये बड़ी और चौड़ी हो जाती है और वक्त के साथ बार-बार समुद्र की तरंग जब टकराते हैं चट्टानों से, बार-बार जब समुद्र की धाराएँ चट्टानों से टकराती हैं तो उनमें दरार हो जाती है और वक्त के साथ ये दरार बड़ी और चौड़ी हो जाती है। इनको समुद्री गुफा कहते हैं। और जब ये दरार बड़ी हो जाती हैं और चौड़ी हो जाती हैं तो इसे क्या कहते हैं? समुद्री गुफा कहते हैं। इन गुफाओं के बड़े होते जाने पर इनमें केवल छत ही बचती है, जिसे तटीय मेहराब बनते हैं। और जब ये समुद्री गुफाएँ बड़े होते जाते हैं तो उनमें सिर्फ छत ही बचती है, जिससे तटीय मेहराब बनते हैं। लगातार अपरदन छत को भी तोड़ देता है और केवल दीवारें बचती हैं। और लगातार जब समुद्र से तरंगें उठती हैं, समुद्र में धाराएँ उठती हैं और लगातार जब वो चट्टानों से टकराती हैं तो यही तटीय मेहराब जो होते हैं, जो छत होते हैं, वो उन्हें भी तोड़ देती है और सिर्फ दीवारें बचती हैं। दीवार जैसी इन आकृतियों को स्टैक कहते हैं और दीवार जैसी जो ये आकृतियाँ होती हैं वो स्टैक कहलाते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि जो समुद्री तटीय होते हैं, समुद्री तरंगें होती हैं, समुद्री धाराएँ होती हैं, जब चट्टानों से टकराते हैं तो वो उनमें दरार पैदा कर देती है। वो वक्त के साथ दरार बड़ी और चौड़ी हो जाती है और सिर्फ ये छत ही बचती है। तो पहले तो समुद्री गुफा बनते हैं, फिर छत बसती है जिसे तटीय मेहराब कहते हैं। और लगातार जब इनमें समुद्र तरंगे यानी समुद्री जो धाराएँ होती हैं लगातार जब इसमें टकराती रहती हैं तो इसका अपरदन होता रहता है और जो छत होती है वो भी टूट जाती है और इस तरह से एक दीवार बनती है जिसे स्टैक कहते हैं।
समुद्री जल के ऊपर लगभग ऊर्ध्वाधर उठे हुए ऊंचे शैलीय तटों को समुद्र भृगु कहते हैं। और समुद्री जल के ऊपर लगभग ऊर्ध्वाधर उठे हुए जो ऊंचे शैलीय तट होते हैं, जो चट्टानी तट होते हैं, उन्हें समुद्र भृगु कहते हैं। समुद्री तरंगे किनारों पर अवसाद जमा कर समुद्री पुलीन का निर्माण करती है और जब समुद्री तरंगे समुद्र के किनारों पर अवसाद जमा करती हैं, इससे समुद्री पुलीन का निर्माण होता है। नेक्स्ट है हिमनद के कार्य, यानी कि जो बर्फ की नदी होती है उसके काम। हिमनद अथवा हिमानी बर्फ की नदियाँ होती हैं, यानी जो हिमनद है, जो बर्फ की नदियाँ हैं, जिसे हिमानी भी कहते हैं, वो बर्फ की नदियाँ होती हैं। हिमनद अपने नीचे की कठोर चट्टानों से गुलाश्मी मिट्टी और पत्थरों को अपरदित कर देती है। यानी कि जो बर्फ़ की नदियाँ होती हैं, बर्फ़ की नदी के नीचे कठोर चट्टानों में गुलाश्मी मिट्टी होती है और पत्थर होती है। जो बर्फ़ की नदियाँ होती हैं वो कठोर चट्टानों से इन्हीं गुलाश्मी मिट्टी और पत्थरों को अपरदित कर देती है, यानी कि उन्हें एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरण कर स्थानांतरण कर देती है और गुलाश्मी मिट्टी एवं पत्थरों से भूदृश्य का अपरदन करती है, यानी कि गुलाश्मी मिट्टी और पत्थरों को वहाँ से वो एक जगह से दूसरी जगह हटा देती है, उन्हें दूसरी जगह स्थानांतरण कर देती है। हिमनद गहरे गर्तों का निर्माण करते हैं, यानी जो बर्फ़ की नदियाँ होती हैं वो गहरे गड्ढों का निर्माण करते हैं। पर्वतीय क्षेत्र में बर्फ़ पिघलने से उन गर्तों में जल भर जाता है और जो पर्वतीय इलाके होते हैं, बर्फ़ जब पिघलती है तो इन्हीं गड्ढों में पानी भर जाता है और वे सुंदर झील बन जाते हैं। हिमनद के द्वारा लाए गए पदार्थ जैसे छोटे बड़े शैल, रेत एवं तलछट मिट्टी निक्षेपित होते हैं। यानी कि जो बर्फ़ की नदियाँ होती हैं उसके ज़रिए जो लाए गए पदार्थ होते हैं, जैसे कि छोटे बड़े शैल यानी चट्टान होते हैं, रेत यानी बालू और तलछट मिट्टी यानी कि जो नदियों के नीचे के जो सरफेस में जो मिट्टी पाई जाती है उन तलछट मिट्टी निक्षेपित होते हैं, यानी इन सभी का जमाव होता है। छोटे बड़े चट्टान, रेत यानी बालू और जो तलछट मिट्टी होती है उनका निक्षेपण होता है, यानी वो उन्हें जमा करते हैं। ये निक्षेप हिमनद हिमोढ़ का निर्माण करते हैं और जो ये निक्षेप होते हैं जब ये जमा हो जाते हैं ये हिमनद हिमोढ़ का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट है पवन के कार्य यानी हवा के काम। क्या आपने कभी रेगिस्तान देखा है? बालू टिब्बे के कुछ चित्र एकत्र करने का प्रयास कीजिए। रेगिस्तान में पवन अपरदन एवं निक्षेपण का प्रमुख कारक है। रेगिस्तान में हवा जो होते हैं वो अपरदन का काम भी करते हैं और निक्षेपण का काम भी करते हैं। अपरदन मीन्स जो बालू है उनको एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरण करते हैं और बालू को एक जगह जमा करते हैं। रेगिस्तान में आप छत्रक के आकार के शैल देख सकते हैं जिन्हें सामान्यतः छत्रक शैल कहते हैं।
यानी कि रेगिस्तान में आप छाते के आकार के चट्टान देख सकते हैं जो बालू से बने होते हैं, इन्हें छत्रक शैल कहते हैं। पवन शैल के ऊपरी भाग की अपेक्षा निचले भाग को आसानी से काटती है। यानी कि जो हवा होती है वो चट्टानों के, यानी जो पर्वत से बने हुए चट्टान होते हैं, वो चट्टानों के ऊपर भाग की अपेक्षा वो निचले भाग का अपरदन करती है, उन्हें निचले भाग को आसानी से काटती है। इसलिए ऐसी शैल के आधार संकीर्ण एवं शीर्ष विस्तृत होते हैं और इसलिए ये ऐसे जो चट्टान होते हैं जो बालू से बने होते हैं, उनके जो आधार होते हैं यानी जो उनका बेस होता है वो संकीर्ण होता है, नैरो होता है, और उसकी जो शीर्ष होते हैं यानी जो उनका टॉप होता है वो विस्तृत होता है। पवन चलने पर ये अपने साथ रेत को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाती है और जब हवा चलती है तब ये रेत को यानी बालू को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाती है। जब पवन का बहाव रुकता है तो ये रेत गिरकर छोटी पहाड़ी बनाती है और जब हवा का बहाव रुकता है यानी जब हवा बहना रुक जाती है, ये जो रेत होते हैं वो गिरकर एक छोटी पहाड़ी बनाते हैं, इनको बालू टिब्बा कहते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं ये जो टीला है, जब हवा का बहाव रुक जाता है यही बालू नीचे की ओर गिरती है, इससे एक छोटी पहाड़ी बनती है जिसे बालू टिब्बा कहते हैं। जब बालू कण महीन एवं हल्के होते हैं तो वायु उनको उठाकर अत्यधिक दूर ले जा सकती है। यानी जब बालू के जो कण होते हैं जब वो महीन होते हैं और हल्के होते हैं, उन्हें हवा उनको उठाकर दूसरी अत्यधिक दूर ले जा सकती है। यानी कि जो हवा होते हैं वो बालू को ज़्यादा दूर वो ले जा सकती है। जब ये बालू कण विस्तृत क्षेत्र में निक्षेपित हो जाते हैं, यानी कि जब ये बालू कण एक बड़े बड़े क्षेत्र में जमा हो जाते हैं तो इसे लोएस कहते हैं। चीन में विशाल लोएस निक्षेप पाए जाते हैं, यानी कि चीन में विशाल लोएस निक्षेप पाए जाते हैं, यानी कि वहाँ पर जो बालू है वो जमा हो जाते हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.